नमस्कार दोस्तों, welcome to study 24 Bihar Karyalay Parichari Bharti 2022। जहाँ दोस्तों, बिहार में ग्रुप डी के पदों पे ये वैकेंसी आई हुई है और यहाँ पे बहुत सारे सवाल भी इस क्वेश्चन के साथ, इस वीडियो के साथ आया हुआ है। जैसे कि आप लोगों का जो कमेंट था कि संविदा पे ये भर्ती है या परमानेंट जॉब होगा, लेवल वन का पोस्ट दिखाया जा रहा है तो सैलरी कितने मिलेगी, तो इस वीडियो में हम लोग सारा कुछ डिस्कस करने वाले हैं। बिल्कुल प्रूफ के साथ मैं आपको सारा कुछ दिखाने वाला हूँ, कहाँ और क्या काम करना पड़ेगा इसकी भी जानकारी मैं आपको दिखाने वाला हूं। साथ में बहुत सारे कैंडिडेट के पास बीसी ईबीसी का एनसीएल सर्टिफिकेट नहीं बना हुआ है, तो कैसे कहां से बना सकते हैं, बिल्कुल घर बैठे आप बना सकते हैं, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, ऑनलाइन करके बना सकते हैं। तो इसकी भी जानकारी हम लोग देखने वाले हैं। तो बहुत मेहनत से खोजा गया डाटा है, मैं आपको लोगों को सारा डिटेल दिखाने वाला हूँ। अगर इसके पहले अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है तो फॉर्म भरने से पहले पूरी जानकारी देख लीजिएगा, क्योंकि जानकारी जो है आप देख सकते हैं मैट्रिक पास वाले इसमें आवेदन कर सकते हैं, ऑल इंडिया कहीं से भी आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें कोई एप्लीकेशन फीस नहीं लग रहा है, कोई भी एग्जाम नहीं ली जाएगी, मेरिट बेसिस पे सिलेक्शन है। तो हम लोग इसी के कारण जो है इसका फुल डिटेल मैं इस वीडियो में लेकर आया हूँ। तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं संविदा पर भर्ती है या परमानेंट जॉब होगा साठ साल के लिए या दो तीन साल के लिए, ये देखेंगे। और या जो सैलरी होगी कितनी मिलेगी ये देखेंगे, और कहाँ क्या काम करना पड़ेगा ये देखेंगे। बीसी ईबीसी का एनसीएल सर्टिफिकेट कहाँ से बनाना है बिहार वासियों के लिए, मैं ये आपको दिखाने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये रहा दोस्तों नोटिफिकेशन में आप लोगों ने देखा ही होगा कि कब से ऑनलाइन हो चुकी है। देखिए तेईस तारीख से ऑनलाइन शुरू हो चुकी है, लास्ट डेट इकतीस दस दो हज़ार बाईस तक है, आप आवेदन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो पोस्ट दिखाई गई है, यहाँ पे आपको लेवल वन जो पोस्ट दिखाया गया है, ये सेक्शन में आप देख पा रहे होंगे लेवल वन जो पोस्ट दिखाई गई है, इसमें आपको जानना है कि कितना सैलरी मिलेगा। ठीक है, और लेवल वन में जो ये वैकेंसी आई हुई है तो इसमें आपका परमानेंट जॉब है या दो तीन साल के लिए है, ये समझने के लिए हमको हमको क्या करना होगा, हमें पहले वाला यहाँ पे नोटिफिकेशन देखना होगा। ये नया नोटिफिकेशन है, लेकिन जो बिहार में नियम बदलाव किए गए थे, पहले देखिए कार्यालय परिचारी के का जो ये नाम दिखाया जा रहा है, तो ये पहले ग्रुप डी के नाम से जाना जाता था, लेकिन कुछ संशोधन के करने के बाद इसे अब जो है बिहार सरकार कार्यालय परिचारी के नाम से घोषित करती है। तो इसे हम पहले समझेंगे। देखिए सबसे पहले जो है छः आठ दो हज़ार बीस का मैं आपको नोटिफिकेशन दिखाना चाहूँगा, जिसमें कहा गया कि उपयुक्त विषय प्रासंगिक पत्र के आलोक में सूचित करना है कि सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पत्र पटना के पत्रांक संख्या उनतीस सौ सोलह दिनांक सोलह नौ दो हज़ार ग्यारह द्वारा राज्य के सचिवालय एवं संलग्न कार्यालयों की स्थापना तथा मुफस्सिल स्थापना के कॉमन कैटेगरी के समूह घ यानी ग्रुप डी के विभिन्न पदों यथा अनुसेवी, आदेशपाल, दफ्तरी, जमादार, प्यून, प्यून जमादार और अर्दली का ना अर्दली का पद नाम परिवर्तित कर कार्यालय परिचारी यानी ऑफिस अटेंडेंट किया गया है। तो समझ गए होंगे कि टोटल जो ग्रुप डी का जितना भी पद था, जैसे आ, कोई भी ऑफिस में आदेशपाल होते थे, दफ्तरी होते थे, जमादार होता था, प्यून होता था, अर्दली होते थे, माली होता था, स्वीपर होता था, सफाई कर्मचारी होते थे, तो सभी का नाम बदल के सिर्फ कार्यालय परिचारी कर दिया गया है, ऑफिस अटेंडेंट नाम बदल के कर दिया गया है। और इसका जो ग्रेड पे रखा गया था, जो मैंने अभी आपको दिखाया कि लेवल वन का, तो देखिए यहाँ इसमें भी यहाँ पे दिखाया गया कि लेवल वन का जो स्तर है वो ग्रेड पे कितना मिलने वाला है। देखिएगा यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रही है स्तर वन होगा, ठीक है। तो देखिए परिचारी विशिष्ट के लिए जो होगा इनकी एक ही कोटि होगी जिनकी पुनर्रक्षित वेतन स्तर लेवल वन होगा। तो स्तर जो है एक है लेवल वन, तो इसमें आपका ग्रेड पे जो है आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि आलोक में ग्रेड पे अठारह सौ तक, अठारह सौ तक के कार्य विशेष के कर्मी का ये होगा, यानी 1800 ग्रेड पे का ये होगा, इनको मिलेगा 1800 ग्रेड पे, यानी कि जो, जो जिनका परमानेंट जॉब होगा उन्हीं को ग्रेड पे मिलता है, ना कि संविदा वाले को ग्रेड पे नहीं दी जाती है, उनको सिर्फ सैलरी दी जाती है मंथली। तो हम लोग देखेंगे कि कितना सैलरी मिलता है 1800 ग्रेड पे वालों का। ये देखिए, ये जो है आपका सेवेंथ सीपीसी के अनुसार अगर सातवें वेतन आयोग की आ, में जो सिफारिश की गई थी ग्रेड पे के अनुसार, तो 1800 ग्रेड पे लेवल वालों को देखिए यहाँ पे दिखाया गया कि pay matrix level one GP grade pay 1800 in hand salary कितना मिलने वाला है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाना दिखाना चाहूँगा, कैलकुलेटर के माध्यम से यहाँ पे दिखाया गया है कि 1800 सैलरी वाले का, जिनका ग्रेड पे 1800 है, देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि 1800 वालों को तेईस हज़ार नौ सौ तेरह रुपया उनके हाथ में सैलरी मिलने वाले हैं, यानी जो उनका जो वेतनमान होगा अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपया होगा। लेकिन इसमें जो पीएफ वगैरह कटता है और क्या-क्या कटता है वो सब काट काट छाट के आपके हाथ में तेईस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ सैलरी मिलने वाली है। तो इस पद में भी यही बात है, परिचारी में आपको मिलने वाला है तेईस हज़ार नौ सौ तेरह रुपये सैलरी। और ये जॉब जो है यहाँ पे देखिए, आपने जो वैकेंसी देखी थी, नोटिफिकेशन अगर आपने पढ़ा होगा तो इसमें कहीं भी नहीं लिखा है कि ये वैकेंसी जो है ये संविदा लेवल पे है। अगर संविदा पे होती तो यहाँ पे लिख दिया जाता कि तीन साल के लिए या दो साल के लिए संविदा पर ये भर्ती हो रही है, लेकिन इसमें कहीं भी नहीं लिखा गया है, अर्थात ये जॉब जो है परमानेंट ही होगा। तो दोस्तों दो सवाल का जवाब आपको मिल चुका होगा कि ये जॉब जो है परमानेंट होगी और सैलरी आपको आ, मैंने दिखाई दिया कि कितना मिलने वाला है, अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये सैलरी है, लेकिन आपको करीब तेईस हज़ार रुपये आपके हाथ में ये सैलरी पर मंथ मिलेगी। अब देखते हैं कि कहाँ और क्या काम करना पड़ता है। क्या काम करना पड़ता है ये तो आप लोग जानते ही होंगे कि चपरासी का काम क्या होता है, ठीक है। चपरासी का काम जो होता है वही होता है। और यहाँ पे कहाँ कहाँ आपको ड्यूटी मिलेगी ये मैं आपको दिखाना चाहूँगा नोटिस के माध्यम से, बिल्कुल प्रूफ के साथ ही सारा कुछ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ठीक है। तो इसके लिए देखिए बिहार सरकार की वेबसाइट पे हमको चलना होगा। तो ये हम लोग आ चुके हैं बिहार सरकार की state dot Bihar dot G O V dot in D S T के पोर्टल पे, जो कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट का है बिहार सरकार का। इसमें आप देखेंगे नोटिस जो है मैं दिखाता हूँ, regarding deputation of office attendant, जो कार्यालय परिचारी का पहले डिप्टेशन किया गया था पहले वाले में, तो उन लोगों को आ, किस जगह स्थापित किया गया था, इसे थोड़ा सा ओपन कर लेते हैं। ओपन होने में थोड़ी सी टाइम ले लेती है, तो एक दो बार रिफ्रेश करके पहले इसे ओपन कर लेते हैं। फिलहाल तो देखिए दोस्तों ये ओपन नहीं हो रहा है, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें ये नोटिफिकेशन मैंने पढ़ा था, इसमें साथ जो बताया गया था मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो कार्यालय परिचारी का जो पद है ये आपके सरकारी महाविद्यालय और पॉलिटेक्निक कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज जैसा जितने भी कॉलेज वगैरह हैं, जो college department of science and technology के अंतर्गत आते हैं, जैसे पॉलिटेक्निक कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज और भी बहुत सारे कॉलेज होते हैं, वही कॉलेजेस में आपको ड्यूटी दी जाएगी और आपको ऑफिस का वर्क करना होगा। जो आपके क्लर्क वगैरह आपको काम देंगे, छोटा मोटा काम, वही आपको काम करना होता है। और इस जॉब में जो चपरासी पद है तो आप समझते ही होंगे कि चपरासी को, को का जो काम होता है वो क्या-क्या करना पड़ता है। आप लोग अब फिलहाल मैं यहाँ पे देखिए आपको जो बताने वाला था कि कहाँ से आप जो ईबीसी प्रमाण पत्र है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको आना है बिहार सरकार का जो आरटीपीएस पोर्टल है, लोक सेवाओं का अधिकार अधिनियम पोर्टल है, इस पे आके आप खुद से ऑनलाइन कर सकते हैं। देखिए सामान्य प्रशासन विभाग की जो ये लिंक दिखाई दे रही है आरटीपीएस सर्विस का, इसमें आपका दिखाया गया कि नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र का निर्गमन बिहार सरकार के प्रायोजनार्थ, तो इसी में आप ना ऑनलाइन कर सकते हैं, या फिर नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र का निर्गमन केंद्र सरकार के योजना है उसके लिए। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, ये बिहार सरकार की वैकेंसी है तो आपको बिहार सरकार वाला ही बना लेना है, ठीक है। अगर आपके पास नहीं है तो बना लीजिएगा, अगर बना हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है। आप अंचल स्तर पे सबसे पहले बनाना है, और ये ज़रूरी नहीं है कि आपको डीएम से ही बना के देना है या एसडीओ से ही बना के देना है फॉर्म में। आप सीओ वाला लेवल का जो अंचल स्तर पे ब्लॉक लेवल वाला है वो भी आप ऑनलाइन करके बना सकते हैं। और बनाने में मात्र यहाँ पे पाँच से सात दिन का टाइम लगता है। ऑनलाइन करेंगे आपके ईमेल आईडी पे बन के खुद ऑटोमेटिकली आ जाता है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं रहती है। तो ये देखिए फॉर्म खुल चुका है, इसी फॉर्म को आपको भरना है। लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप non creamy layer certificate NCL वाला बना लीजिए ताकि आपको फॉर्म भरने में कोई दिक्कत ना हो, वैकेंसी में कोई दिक्कत ना हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों जानकारी आप लोगों को पूरी मिली होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दे, चैनल को Subscribe कर ले पल पल की अपडेट के लिए। और पूरी जानकारी दोस्तों रोजगार बिहार डॉट कॉम पर भी वैकेंसी से जुड़ी हुई सारी जानकारी यहाँ पे उपलब्ध है। Bihar Karyalay Parichari चपरासी भर्ती 2022 को यहाँ पे ओपन कर लेंगे। जैसा ही ओपन करेंगे आपको सारा डिटेल देखने को मिल जाएगा, कब से ऑनलाइन हो रही है, उम्र कितना होना चाहिए, क्वालिफिकेशंस, एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या है, कैटेगरी वाइज सीटें कितनी है, ऑनलाइन करना है तो लिंक कहाँ से है, देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का लिंक भी है, लॉगिन का भी लिंक है, फॉर्म कैसे भरना है उसका भी वीडियो लिंक यहाँ पे क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। तो सारा कुछ रोजगार बिहार डॉट कॉम पे उपलब्ध है, तो ये आकर यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।